Welcome दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केपी ग्रीन एनर्जी शेयर के लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में और इस शेयर को हमें सेल करना चाहिए, बाई करना चाहिए या फिर होल्ड करना चाहिए, वो तो खैर हम वीडियो में आगे बात करेंगे ही। लेकिन आज की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आज हमें इसमें पाँच परसेंट का एक स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट देखने को मिला है। तो यहाँ से शेयर ने रिकवरी भी काफ़ी तगड़ी की है। आप अगर लास्ट वीक की अगर हम बात करें तो इसमें थोड़े सा हमें डाउनग्रेड देखने को मिला है, लोअर सर्किट हमें देखने को मिले हैं। ये इसका मेन रीज़न यही है क्या है कि इसके जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी काफ़ी तगड़े आए हैं, लेकिन इसका जो डाउनग्रेड का जो मेन रीज़न है वो अभी मार्केट में हमें इलेक्शन की वजह से थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिला है। लोग अभी पैनिक में मचे हुए हैं, तो उसकी वजह से सब लोग सेल करके बाहर प्रॉफिट कंप्लीट करके शेयर करके बाहर निकल रहे हैं। तो उसकी वजह से पैनिक की वजह से ये जो इसमें हमें थोड़ा सा लोअर सर्किट देखने को मिला है। तो सबसे मेन कारण यही है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। आपने इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट तो देख ही लिए होंगे, तो मैं आपको थोड़े से ऊपर ऊपर से झलक दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वार्टर फोर के रिजल्ट हमें काफ़ी तगड़े आए हैं। सेल्स 2023 दिसंबर 2023 में 82 करोड़ देखने को मिली थी, यहीं हमें 207 करोड़, डबल से भी ज़्यादा, ट्रिपल, लगभग 300 परसेंट की हमें सेल ग्रोथ देखने को मिली है। तो वो भी काफ़ी अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, आप वन मंथ में आपको 32 परसेंट का जो प्रॉफिट है वो आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले क्लियर, अब आप सोच रहे होंगे कि हमें इसमें बाई करना चाहिए, शेयर करना चाहिए या फिर होल्ड करना चाहिए। तो सबसे पहले तो आपको इसमें अगर आपके पास शेयर है तो आपको सेल करने की ज़रूरत नहीं है, आपको इसको होल्ड करना है। 2024 में इसको 2024 में होल्ड ही करना है। ये लॉन्ग टर्म में आपको 700 से 800 परसेंट, 700 से 800 तक ये जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। 2024 के अंदर अंदर ही आपको ये 800 तक जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। और 2024 तक आप इसको होल्ड कीजिए। सेम ही अगर गवर्नमेंट रही तो ये शेयर आराम से आपको 800 से 1000 तक आराम से जाता हुआ देखने को मिल जाएगा 2024 में, सिर्फ 2024 में। आगे की तो बात खैर अलग रही। तो यहाँ पर क्वार्टरली इसके रिजल्ट काफ़ी तगड़े आए हैं। सिर्फ इसमें जो ये लोअर सर्किट देखने को मिले हैं ये सिर्फ मार्केट प्रेशर की वजह से है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। ये शेयर काफ़ी तगड़े हैं, फंडामेंटल्स काफ़ी तगड़े हैं, फ्यूचर ग्रोथ तगड़ी है। तो हर मामले में KP energy काफ़ी अच्छा शेयर है। तो इसमें आपको बाइंग के बारे में आप सोच सकते हैं, लेकिन आपको सेल नहीं करना है, इसको होल्ड करना है। दो हज़ार चौबीस के लिए होल्ड कीजिए। अगर आपके पास पैसे हैं तो आप इसको अभी काफ़ी अच्छा मौका है बाइंग के बारे में भी सोच सकते हैं।